यूपी के विधान परिषद चुनाव में BJP ने ऐसा रिकॉर्ड बनाया है जो SamajwadiParty और बहुजन समाज पार्टी कभी नहीं बना पाए। 40 साल में पहली बार ऐसा हुआ है। स्थानीय प्राधिकारी निर्वाचन क्षेत्र से विधान परिषद की 36 सीटों के चुनाव में भाजपा ने जबरदस्त जीत दर्ज की है। भाजपा के खाते में 36 में से 33 सीटें आई हैं। इसके साथ ही भाजपा को विधान परिषद में पूर्ण बहुमत मिल गया है। उत्तर प्रदेश विधान परिषद चुनाव की अगर बात करें तो ये कितना महत्वपूर्ण चुनाव है, इसका अंदाजा इसी बात से लगाया जा सकता है कि सभी राजनीतिक दल जद्दोजहद में जुटे हुए थे। 40 साल में ये पहली बार हुआ, जैसा मैंने आपको बताया, कि जब उत्तर प्रदेश विधान परिषद में किसी पार्टी को पूर्ण बहुमत मिला हो। अभी तक किसी भी पार्टी को पूर्ण बहुमत नहीं मिला था। ये रिकॉर्ड BJP के नाम दर्ज हो गया है। इसके पहले 1982 में कांग्रेस के पास पूर्ण बहुमत था। यूपी विधान परिषद में 100 सीटें हैं, इनमें से 36 सीटों के लिए चुनाव हुए। 9 सीटों पर भाजपा के उम्मीदवारों ने निर्विरोध जीत हासिल की। जिन 27 सीटों पर मतदान हुआ उनमें से 24 पर भाजपा को जीत मिली, 3 सीटों पर निर्दलीय उम्मीदवार जीत गए। विधान परिषद में बहुमत का आंकड़ा 51 का है। अब भाजपा के पास 67 एमएलए हो चुके हैं, यानी बहुमत के आंकड़े से भी 16 ज्यादा। अब कैसी होगी विधान परिषद की तस्वीर वो भी आपको बताते हैं। जिन 27 सीटों पर मतदान हुआ उनमें से 24 पर BJP को जीत मिली, 3 सीटों पर निर्दलीय उम्मीदवार जीत गए। विधान परिषद में बहुमत का आंकड़ा 51 का है। अब भाजपा के पास 67 MLC हो चुके हैं, यानी बहुमत के आंकड़े से भी 16 ज्यादा। कैसी तस्वीर रहने वाली है विधान परिषद की वो भी आपको बताते हैं। नतीजे आने के बाद विधान परिषद में भाजपा के 67 सदस्य हो जाएंगे, SamajwadiParty के 17 रह जाएंगे, बसपा के 4 हैं, कांग्रेस का 1 है, अपना दल सोनेलाल के 1 सदस्य हैं। इसके अलावा 2 शिक्षक MLC हैं, 5 निर्दलीय और 1 निषाद पार्टी के सदस्य हैं। 2 सीटें खाली हैं। अब बात करते हैं BJP की जीत की, किन किन सीटों पर BJP को जीत मिली है। अगर बात करें प्रत्याशी और शहर के या सीट के हिसाब से तो मुरादाबाद बिजनौर से सतपाल सैनी BJP के जीते हैं, रामपुर बरेली से महाराज सिंह BJP के जीते हैं, पीलीभीत शाहजहांपुर से डॉक्टर सुधीर गुप्ता BJP के जीते हैं, सीतापुर से पवन सिंह BJP के जीते हैं, लखनऊ उन्नाव से रामचंद्र प्रधान BJP के जीते हैं, रायबरेली से दिनेश प्रताप सिंह जीते हैं और प्रतापगढ़ से अक्षय प्रताप सिंह, ये कजिन ब्रदर हैं राजा भैया के और निर्दलीय हैं और इस सीट को भी बहुत महत्वपूर्ण माना जा रहा है। वहीं सुल्तानपुर अमेठी से शैलेंद्र प्रताप सिंह BJP के, बाराबंकी से अंगद सिंह BJP के, बहराइच से प्रज्ञा त्रिपाठी BJP की, आजमगढ़ मऊ से विक्रांत सिंह रिशु निर्दलीय ये जीते हैं। ये सीट भी बहुत महत्वपूर्ण मानी जा रही है क्योंकि आजमगढ़ में आ, माना जाता है SamajwadiParty का गढ़ है। हालांकि ये भी माना जा रहा है कि जो 3 निर्दलीय जीत कर आए हैं वो BJP के कहीं ना कहीं क्लोज दिखाई देते हैं। इसी तरह अगर पूर्वांचल की एक और सीट गाजीपुर की बात करें तो यहाँ विशाल सिंह BJP के जीते हैं।
और जौनपुर से ब्रिजेश सिंह प्रिंसू जीते हैं, ये भी BJP के हैं। अब सब BJP के आपको ज़्यादातर देखने को मिलेंगे, लेकिन बनारस जो प्रधानमंत्री मोदी का संसदीय क्षेत्र है, प्रतिष्ठा की सीट होती है, यहाँ पे अन्नपूर्णा सिंह जीती हैं और निर्दलीय प्रत्याशी के तौर पर यहाँ से खड़ी हुई थी। इलाहाबाद कौशाम्बी से डॉक्टर के पी श्रीवास्तव, झांसी जालौन ललितपुर से रमा निरंजन, ये सब BJP के प्रत्याशी हैं। कानपुर फतेहपुर सिंह से अविनाश सिंह हैं BJP के, इटावा फर्रुखाबाद से प्रांशुदत्त द्विवेदी हैं, आगरा फिरोजाबाद से विजय शिवहरे, मेरठ गाजियाबाद से धर्मेंद्र भारद्वाज, मुजफ्फरनगर सहारनपुर से वेदना वर्मा, गोंडा बलरामपुर से अवधेश कुमार सिंह उर्फ मंजू सिंह और फैजाबाद से हरिओम पांडे हैं। वहीं बस्ती सिद्धार्थनगर से सुभाष यदुवंश जीते हैं, गोरखपुर महाराजगंज से सीपी चंद जीते हैं, देवरिया से डॉक्टर रतनपाल सिंह जीते हैं, बलिया से रविशंकर सिंह पप्पू जीते हैं। आंकड़े बताते हैं कि सत्ताधारी पार्टी ही आगे रही है। 2004 में जब मुलायम सिंह यादव मुख्यमंत्री थे तब SamajwadiParty ने 36 में से 24 सीटें जीती थीं। 2010 में जब मायावती मुख्यमंत्री थी तब बसपा ने 36 में 34 सीटों पर जीत दर्ज की। 2016 में जब अखिलेश यादव मुख्यमंत्री थे तब सपा ने 31 सीटों पर जीत हासिल की थी। इसमें 8 सीटों पर निर्विरोध ही सपा प्रत्याशी जीत गए थे। 2018 में 13 सदस्य निर्विरोध ही चुनाव जीत गए थे। इसमें योगी आदित्यनाथ, केशव प्रसाद मौर्य, डॉक्टर दिनेश शर्मा जो मुख्यमंत्री उप मुख्यमंत्री थे, समेत 10 सदस्य भाजपा के थे। इसके अलावा अपना दल सोनेलाल और सपा के एक एक सदस्य चुने गए थे। 2020 में शिक्षक MLC के चुनाव हुए थे, तब 6 सीटों में से 3 पर BJP, 1 पर सपा और 2 पर निर्दलीय प्रत्याशियों ने जीत हासिल। 2020 में ही 5 MLC की सीटों के लिए चुनाव हुए थे, तब 3 पर BJP और 1 पर SamajwadiParty की जीत हुई थी। 2021 में BJP के 4 सदस्यों को राज्यपाल ने नामित किया था। इस बार जो आपको विधान परिषद की शक्ल दिखाई देगी, जिस तरीके का सिटिंग अरेंजमेंट होगा, उसमें BJP हर जगह दिखाई देगी। यानी विधानसभा के साथ साथ उच्च सदन में भी अब BJP के पास है पूर्ण बहुमत।
डाउनलोड करें अमर उजाला ऐप और पाएं खबरें लगातार।
अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। अगर आप फेसबुक पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें।